हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक दिल से स्वागत है। तो दोस्तों, फिफ्थ सेमेस्टर डबल ई और ई एक्स वालों का आज थर्ड एग्जामिनेशन हो गया है पावर जनरेशन का और ई एक्स ब्रांच का इंजीनियरिंग मटेरियल का। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट पहले से ही कमेंट कर रहे हैं, ई एक्स वाले ई एम टी का पेपर मांग रहे हैं, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन मांग रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मांग रहे हैं, और डबल ई वाले जिनको ओपन इलेक्टिव में सिग्नल एंड सिस्टम है, डिजिटल कंट्रोल सिस्टम है, वो लोग भी टॉप ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मांग रहे हैं। तो दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात वीडियो में आए करेंगे। इसके पहले दोस्तों, जो आपका आज एग्जामिनेशन हुआ है electrical power generation, renewable power generation, engineering material का, सबसे पहले आप पेपर उठाइए, उसका एनालाइज कीजिए किस यूनिट में से कितने नंबर का आया है और किस यूनिट में से बिल्कुल भी नहीं आया है। मैक्सिमम दोस्तों मैंने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का भी एनालाइज किया था, आज जो आपका पावर जनरेशन का हुआ है, इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन का, उसको भी एनालाइज किया है। तो पाया है कि फर्स्ट यूनिट, सेकंड और थर्ड स्टार्टिंग की थ्री यूनिट में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं। यानी कि अगर आपका जो अगला एग्जामिनेशन है उसमें आप स्टार्टिंग की तीन यूनिट या फिर चार यूनिट अच्छे से कर लेते हैं। फिफ्थ यूनिट में से दोस्तों एक ही क्वेश्चन आया था आज इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन में, एनालाइज कर लिया है। आज के पेपर में भी फिफ्थ यूनिट से एक ही क्वेश्चन आया था, साथ के साथ पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में तो एक भी क्वेश्चन नहीं आया था फिफ्थ यूनिट से। यानी कि फिफ्थ यूनिट से क्वेश्चन बहुत ही कम बन रहे हैं। अगर बन भी रहे हैं तो मुश्किल से एक या फिर दो क्वेश्चन ही बन रहे हैं, और बाकी के बचे जो आपके बारह तेरह चौदह क्वेश्चन हैं वो स्टार्टिंग की थ्री यूनिट, स्टार्टिंग की फोर यूनिट से बन रहे हैं। तो दोस्तों क्यों ना फिफ्थ यूनिट को स्क्रिप्ट किया जाए, क्योंकि यार आप देख ही रहे हैं कि अगर आप सिग्नल सिस्टम या फिर ई एम टी वाले हैं तो यार थोड़ी दिक्कत जा सकती है आपके लिए, क्योंकि थोड़ा टफ सब्जेक्ट है, ओपन इलेक्टिव जो भी है, और आप ही कमेंट कर रहे हैं भाई कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कीजिए, तो कहीं ना कहीं टफ सब्जेक्ट लग रहा होगा आपके लिए। तो टफ सब्जेक्ट में आपको अच्छी प्लानिंग करनी पड़ेगी, माइंड सेट अच्छा करना पड़ेगा कि कहाँ से आ सकता है कहाँ से नहीं आ सकता है, क्योंकि तीन एग्जामिनेशन जो आपके हो गए हैं वो इतने ज़्यादा टफ नहीं थे। ई एम टी का और सिग्नल एंड सिस्टम का बहुत सारे जन कमेंट कर रहे हैं, इसी से पता चल जाता है सब्जेक्ट टफ है या फिर ईजी। तो देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मैं आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन पढ़ना पड़ेगा आपके लिए। पाँच यूनिट हैं तो पाँच यूनिट का सिलेबस आप नहीं कर पाएंगे दो दिन में, क्योंकि दोस्तों इसके कॉन्सेप्ट वगैरह भी आपको समझने पड़ेंगे। साथ के साथ इन सब्जेक्ट में जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं मैथमेटिकल टाइप, तो आपको इनकी प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। तो यार पाँच यूनिट आपसे कंप्लीट नहीं हो पाएंगी, तो आप कोई भी चार यूनिट कर लीजिए, और स्टार्टिंग की चार यूनिट करेंगे तो ज़्यादा फायदा रहेगा, क्योंकि फिफ्थ यूनिट से एक भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है। दोस्तों ये बात तो हो गई आपके सिलेबस की, आपकी यूनिट की, कहाँ से कितने नंबर का आ रहा है। लेकिन अब कहाँ से कितने नंबर का आ रहा है उसमें से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपको करना है। कुछ लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि मार्केट में क्यूबी वगैरह अवेलेबल नहीं है, तो भाई आपके पास क्यूबी हो या फिर बुक हो या फिर कुछ भी ना हो, यूट्यूब तो है, गूगल तो है। तो दोस्तों आप एक काम करिएगा, लास्ट थ्री ईयर के क्वेश्चन पेपर को अच्छे से लगा लीजिएगा, उसके बाद आपको कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ लास्ट थ्री ईयर्स के, या फिर ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़े तो लास्ट टू ईयर की, अठारह और उन्नीस के दोनों एग्जामिनेशन पेपर अच्छे से लगा लीजिएगा। बाकी मैं आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर कर ही दूंगा, तो आप उससे भी तैयारी कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप लास्ट टू ईयर के एग्जामिनेशन पेपर सॉल्व कर लेते हैं और जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा वो कर लेते हैं, तो यकीन मानिए दोस्तों आप एग्जामिनेशन में फोड़ रहे होंगे।
तो दोस्तों आई होप वीडियो में आइडिया लग गया होगा कैसा पढ़ना है, क्या पढ़ना है, और दोस्तों आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल कर दे सब्सक्राइब, वीडियो कर दे लाइक। Thanks for watching.